नमस्कार, hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, अगर आप भी एनटीए नेट हिंदी की तैयारियां कर रहे हैं तो ये वाली वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि इस क्लास में हम डिस्कस करेंगे लगभग थर्टी क्वेश्चंस जो रहेंगे हमारे इकाई 8 से, और इसमें हमने जो जयशंकर प्रसाद के नाटक रहे हैं तीनों, उन तीनों नाटकों से कुछ एक प्रश्न रखे हैं। I hope कि आप सब लोगों के लिए ये प्रश्न जो है वो बहुत ज़्यादा उपयोगी साबित होंगे और इससे आप कुछ और प्रश्न भी साथ में बना पाएंगे। तो चलिए बिना देर किए स्टार्ट करते हैं आज की इस क्लास की, और सबसे पहले हम अपनी स्क्रीन पे पहला प्रश्न देखते हैं। हमारा पहला प्रश्न है, देखिए कि प्रसाद के नाटक स्कंदगुप्त के संबंध में विचार कीजिए। अब इस तरीके के प्रश्न जो है वो जो कंसेप्चुअल जैसे या आपको विवरणात्मक जो प्रश्न है वो थोड़ा ज़्यादा पूछे जाते हैं, तो इसलिए आपको ज़्यादा फोकस जो आप इस तरीके से करना है जो आपका यूनिट छः से लेकर के दस तक जितनी भी चीज़ें हैं उन पर। तो यहाँ पर बोला गया है कि स्कंदगुप्त नाटक में कुल पाँच अंक और तैंतीस दृश्य हैं, प्रत्येक अंक में सात सात दृश्य हैं। तो ऑप्शन नंबर एक ये है। दूसरा है कि नाटक के चतुर्थ अंक का स्थान प्रकोष्ठ है और स्कंदगुप्त नाटक में स्त्री पात्र पुरुष पात्रों को सद्मार्ग दिखाने का कार्य करती हैं, अतः स्त्री पात्रों का विशेष महत्व है। इस नाटक का आरंभ स्कंदगुप्त की अपने अधिकारों के प्रति सजगता से हुआ है। तो यहाँ पर देखिए, जब हम स्कंदगुप्त नाटक की बात करते हैं तो जयशंकर प्रसाद का ये प्रसिद्ध नाटक रहा है और जयशंकर प्रसाद के नाटकों को आपने देखा भी होगा। लास्ट टाइम भी यहाँ से प्रश्न पूछा है, देखना अभी रिसेंट जो एग्जाम हुआ है उसमें पूछा गया था कि जयशंकर प्रसाद के नाटकों का निर्देशन जो है वो किसने किया था, तो वी बी कारंत और शांता गांधी, जिसका आंसर था। वहाँ से आपको वो चीज़ ध्यान रख लेनी थी। अब आपको जो है नाटक नाटककार के बारे में सामान्य चीज़ें भी याद रखनी है और जो नाटक है उसके बारे में सामान्य सी बातें जो हैं उनको भी ध्यान में रखना है। तो आप भी इनका उत्तर जो है कमेंट सेक्शन में जाके कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए, पहले पहल बोला है स्कंदगुप्त नाटक में कुल पाँच अंक हैं और इसमें तैंतीस दृश्य हैं, तो ये बिल्कुल गलत है, इसमें तैंतीस दृश्य हैं देखना, तो पहला आपका यहीं पर ही गलत हो जाएगा। नाटक के चतुर्थ अंक का स्थान प्रकोष्ठ है, ये बात बिल्कुल सही है। आगे बोल रहा है कि स्कंदगुप्त नाटक में स्त्री पात्र पुरुष पात्रों को सद्मार्ग दिखाने का कार्य करती हैं, इसलिए उनका विशेष महत्व है, तो ये बात बिल्कुल सही है। और आखिरी क्या है यहाँ पर, इस नाटक का आरंभ स्कंदगुप्त के अपने अधिकारों के प्रति सजगता से हुआ है। तो स्कंदगुप्त जो है यहाँ पर अपने अधिकारों के प्रति जो सजग नहीं है, बल्कि वो क्या है, उदासीन है, ठीक है। और उसकी प्रारंभिक पंक्ति आती है देखना, जिसमें वो कहता है कि अधिकार सुख कितना मादक और सारहीन है। तो यहीं से ही आपको इस इसका आंसर जो है वो मिलना था। इस आधार पर अगर हम देखें तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो होगा विकल्प नंबर बी, आपका दो और तीन इसका सही हो जाएगा। तो I hope कि आपको ये प्रश्न जो है क्लियर हो गया होगा। अगर आपको लगता है कि इन प्रश्नों में मुझसे कोई गड़बड़ी हो रही है या प्रश्नों को लेकर के, प्रश्न के स्तर को लेकर के आप कुछ भी चीज़ कहना चाहते हैं तो आप बेझिझक कह सकते हैं। अगर आप हमारी Live क्लासेस में जुड़ना चाहें तो हमारी लाइव क्लास के साथ भी आप जुड़ सकते हैं। स्क्रीन पर आपको नंबर दिया रहेगा जो हमारा व्हाट्सएप नंबर है, जिस पर आप व्हाट्सएप कर सकते हैं। हमारी इस लाइव क्लास का जो एक्सेस आपके पास रहेगा वो रहेगा लाइफ टाइम, जब तक कि आपका यूजीसी net jrf का एग्जाम पास नहीं हो जाता। इसमें कंप्लीट आपको यूनिट वन से लेकर के यूनिट टेन तक हम करवाने की कोशिश कर रहे हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की तरफ, देखते हैं दूसरा प्रश्न हमारा क्या है। दूसरा प्रश्न है, वीर एक कान से तलवारों को और दूसरे से नुपुरों की झनकार सुनते हैं, प्रस्तुत कथन किसका है? तो यहाँ पर देखिए बिल्कुल डायरेक्ट क्वेश्चन है कि आपको एक कथन दिया गया है और आगे आपको उसका आंसर बताना है। इतना तो श्योर है कि अभी हम स्कंदगुप्त नाटक पढ़ रहे हैं तो स्कंदगुप्त का ही पात्र होगा। और दूसरी चीज़ आपको ये भी ध्यान रख लेनी है, यही बात जो है वो आपके एग्जाम में भी होती है। कई बार क्या होता है कि जो रचनाएं आपको नाटक या जो रचनाएं आपके पाठ्यक्रम में शामिल हैं उन्हीं से ही आपको प्रश्न जो है वो पूछा जाता है। तो अभी जैसे स्कंदगुप्त है तो स्कंदगुप्त के आधार पर ही यहाँ पर प्रश्न रखा गया है। तो इसका जो सही आंसर था देखिए ये भट्टारक का कथन है, तो इसको आप याद रखिएगा। और ये कथन किसने किसको कहा है, भट्टारक ने किसके साथ जो है वो बातचीत करते हुए कहा है, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। और यहाँ पर जितने भी ये पात्र हैं इन सब पात्रों के कथन आपको जरूर याद रख लेने हैं। और दूसरी चीज़ आपको ये भी ध्यान रख लेना है कि ये जो पात्र हैं ये स्कंदगुप्त नाटक के रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये तो सामान्य सा प्रश्न था, ये ऐसे प्रश्न तो आपको देखने ही पड़ेंगे। अब मिलान के लिए यहाँ पर प्रश्न आया है, देखना कि सही मिलान यहाँ पर बोला है कि आपको करना है। तो यहाँ पर अपनी नियति का पथ में अपने पैरों चलूंगी, तो यहाँ पर बोला गया है कि जो सही मिलान है वो कौन सा है। तो अपनी नियति का पथ में अपने पैरों चलूंगी, ये अनंत देवी का कथन है। तो ये वाला कथन जो है वो बिल्कुल सही कथन हो जाएगा। शमशान के कुत्तों से बढ़कर मनुष्यों की पतित दशा है, ये कथन किसका है? ये देवसेना का नहीं है, ये देवसेना का नहीं है, ये विजया का कथन है। ठीक है, तो ये गलत हो जाएगा। पवित्रता का माप है मलिनता, सुख का आलोचक है दुख, पुण्य की कसौटी है पाप, ये है देवसेना का कथन। ठीक है, तो इसलिए ये भी गलत हो जाएगा। समष्टि में भी व्यष्टि रहता है, व्यक्तियों से ही जाति बनती है, ये जयमाला का कथन है। तो यहां पर आपको ध्यान रख लेना है कि ये कथन बिल्कुल सही कथन है। जाति तुम्हें पुकारती है, ये देवकी का कथन नहीं है। ठीक है, तो ये आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन गलत हो जाएगा। अब आपको बताना है कि ये कथन किसका है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कथन है, देखना, इसको आपको बताना है कि ये कथन किसने कहा था, विकल्प नंबर जो पांच था। तो आप भी इन क्वेश्चंस का उत्तर दे सकते हैं। जो मैं आपके लिए क्वेश्चन छोड़ रहा हूं, कोशिश कीजिए कि आप जो है अपने नाटक को पढ़ने के पश्चात इनको कर सकें। तो यहाँ पर आपके पास जो ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक और चार, तो इट मीन्स कि सी ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा यहाँ पर। आई होप आपको ये प्रश्न जो है वो क्लियर हो गया होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, स्कंदगुप्त में आए कथनों का सही क्रम रखिए। तो यहाँ पर देखिए ऐसे प्रश्न भी आपको जरूर पूछे जाते हैं, देखना कि कथन जो है वो पूछे जाते हैं, तो इनको आपको याद रख लेना है कि सही कथन यहाँ पर कौन सा हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए अधिकार सुख कितना मादक और सारहीन है, ये तो हम सब लोग जानते हैं कि सबसे पहले शुरुआत इसी से ही होती है, तो एक तो सभी ऑप्शन में है। अभी आपके सामने यहाँ पर दिक्कत क्रिएट होगी कि आगे एक तो हर जगह ही है। कई बार क्या होता था कि आपको एक अगर आ जाता है तो फिर आपको सारी चीज़ें पता लग जाती है। कविता करना अत्यंत पुण्य का फल है, मातृगुप्त का ये कथन है, तो ये पहले ही अंक में आता है देखना, तो इसके बाद आएगा दूसरे नंबर पर, तो इसका मतलब यहाँ पर आपका दो होना चाहिए। तो अब आपको सीधा सा पता चल गया, देखिए आपको आगे देखने की जरूरत ही नहीं है, दो लग गया पता, तो इसका मतलब कि तीन चार पाँच ये ऐसे ही रहेंगे। ठीक है, संसार में जो सबसे महान है वह क्या है? त्याग है। ठीक है, उपकारों की ओट से मेरे स्वर्ग की स्वर्ग को छिपा दिया, मेरी कामना लता को समूल उखाड़ कर कुचल दिया। ठीक है, अब आपको ये बताना है कि ये कथन किस किस के हैं। पहला और दूसरा मैंने आपको बता दिया, अब तीसरा चौथा और पांचवा प्रश्न नंबर चार के जो है देखना, ये सॉरी तीसरा और चौथा कथन दो आपके लिए हैं, ये आपको बताने हैं कि ये किसके हैं। ठीक है, और यहाँ से आपको पता भी लग जाएगा कि ये कथन अगर आपको पूछ लिए जाएंगे तो आप कैसे इसको करेंगे। तो इसका आंसर विकल्प नंबर डी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, देवसेना द्वारा गाया गया गीत कौन सा नहीं है? तो यहां पर बोला गया है कि जो देवसेना ने गीत कौन सा नहीं गाया था। भरा नैनों में मन में रूप किसी छलिया का अमल अनूप। तो पहली जो पंक्ति है देखना, ये क्या है? ये तो देवसेना की ही है। देवसेना ने कुल कितने गीत गाए थे ये भी आपको याद रख लेने हैं, पांच के आसपास, पर एग्जैक्टली अभी देख लेना, मुझे तो पांच का ही ध्यान है, आप बताइएगा कि कितने हैं ये। शून्य गगन में खोजता जैसे चंद्र निराश, तो ये वाली पंक्ति भी किसकी है? ये भी देवसेना की ही गाती है। और उम्र चली भिगोने आज तुम्हारा निश्चल छोर, ये जो है ये देवसेना की पंक्ति इसमें नहीं है। आह वेदना मिली विदाई, ये तो आप सब लोग जानते हैं, ये तो सर्वविदित है, ये हमेशा पूछी जाती है देखना यहाँ पर। जियो तो सदा उसी के लिए, यही अभिमान रहे, यही हर्ष हमारा प्यारा भारतवर्ष। तो ये पंक्ति किसकी थी? ये थी स्कंदगुप्त की पंक्ति। ठीक है, अब यहाँ पर एक पंक्ति मैंने आपके लिए फिर से छोड़ दी। अब ये पंक्ति कौन सी है? ये थी आपकी विकल्प नंबर तीन की जो पंक्ति है, उमड़ कर चली भिगोने आज तुम्हारा निश्चल छोर, ये पंक्ति। और जिए तो सदा उसी के लिए, यही अभिमान रहे, यही हर्ष हमारा प्यारा भारतवर्ष। ठीक है, चलिए ये आपको अब बताना है देखना कि इसमें क्या चीज रहेगी, ये दो पंक्तियां जो हैं वो किसकी हैं। ठीक है, विकल्प नंबर तीन और पांचवें की। तो यहां पर आपका जो तीन और पांच है देखना, ये क्या हो जाएगा, ये आपका सही ऑप्शन हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं प्रश्न नंबर छह, स्कंदगुप्त नाटक में कौन सा पक्ष काल्पनिक है? तो अब आपको यहां पर बताना है देखना कि इसमें काल्पनिक जो पक्ष है वो कौन सा है छठे प्रश्न में। तो चंद्रगुप्त और कार्नेलिया का जो प्रेम प्रसंग है, ठीक है, ये इसमें काल्पनिक है देखिए। और चंद्रगुप्त और कार्नेलिया का विवाह, विवाह का जो भी इसमें प्रसंग आता है वो क्या रहा, वो इसमें क्या है, ये ऐतिहासिक है। ठीक है, ये काल्पनिक नहीं, काल्पनिक नहीं है, ये ऐतिहासिक हो जाएगा। चाणक्य और सुवासिनी का प्रेम प्रसंग ये भी काल्पनिक है। चंद्रगुप्त और कल्याणी का प्रेम प्रसंग ये भी काल्पनिक हो जाएगा। तो इट मीन्स कि आपका जो सही ऑप्शन है यहाँ पर ये कौन सा हो जाएगा, एक, तीन और चार। तो एक, तीन और चार कहाँ पर हैं, ये आपका विकल्प नंबर सी। इस आधार पर आपका जो सी ऑप्शन है वो बिल्कुल सही निकल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कौन से पात्र जो है वो स्कंदगुप्त नाटक के हैं। ऐसा प्रश्न भी आपको जरूर पूछा जाता है देखना, पात्रों से रिलेटेड। तो यहाँ पर जो स्कंदगुप्त नाटक के पात्र हैं देखना, ये कौन कौन से हैं। एक तो आप सब लोग जानते हैं पुरुगुप्त भी रहा, ठीक है, एक आपका रहा खिंगिल और एक आपका रहा मातृगुप्त। ठीक है, तो ये क्या हैं, ये आपके स्कंदगुप्त के हैं। आम्भिक और दंडायन जो हैं ये किस नाटक के हैं, ये आपको बताना है, कमेंट सेक्शन में बताइए इनको। और इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा एक, चार और पाँच, यानी कि विकल्प नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। आठवां प्रश्न देखते हैं, चंद्रगुप्त नाटक में आया प्रथम गीत तुम कनक किरण के अंतराल में लुक छिप कर चलते हो क्यों, किस स्त्री पात्र द्वारा गाया गया है ये वाला गीत। तो ये था सुवासिनी का गीत, इसको भी आप याद रखेंगे। देखिए सुवासिनी के गीत से ही इसके आरंभ होती है और उसके गीत से ही इसका अंत होता है। देखना जो आपका चंद्रगुप्त नाटक रहा है, ये बात आप ध्यान में रखेंगे। अगला प्रश्न है, कौन सा गीत चंद्रगुप्त नाटक में नहीं आया है? तो नहीं पूछा गया है देखना। सबसे पहले देश की दुर्दशा निहारोगे, डूबते को भी उबारोगे। ठीक है, तो यहां पर बोला गया है कि कौन सा गीत इसमें नहीं आया है, तो ये वाला गीत इसमें नहीं है। और साथ ही साथ सुधा सीकर से नहला दो, ये वाला जो है ये तो इसमें आया है। यह कसक अरे आंसू सहजा शीतलता फैलाता बहजा, जो यहाँ पर आपका ये ऑप्शन है ये भी इसमें नहीं होगा, सॉरी है मतलब नाटक में नहीं आया है, ये भी राइट हो जाएगा। वो मेरे जीवन की स्मृति, वो अंतर के आतुर अनुराग, ठीक है, ये जो है ये आपका इसमें रहा है। और हिमाद्री तुंग श्रृंग, तुंग श्रृंग से शुद्ध भारती, ठीक है, ये वाला तो आप जानते ही हैं कि चंद्रगुप्त का ही महत्वपूर्ण ये गायन है, देखना संवेद गायन। तो यहाँ पर आपके पास ऑप्शन नंबर एक और तीन जो हैं ये क्या हो जाएगा, ये इसमें नहीं आया है। अब आपको बताना है कि ये किस में रहे फिर, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला है चंद्रगुप्त के कथनानुसार, यानी कि चंद्रगुप्त के कथन इनमें से कौन से रहे हैं, ठीक है। तो अब आपको ये वाला प्रश्न यहाँ पर बताना है। मैं मगध का उद्धार चाहता हूं पर यवन लुटेरों की सहायता से नहीं, बिल्कुल बात सही बात है, ये चंद्रगुप्त का ही कथन है। इसके बाद ये बोल रहा है कि संसार भर की नीति और शिक्षा का अर्थ मैंने यही समझा है कि आत्मसम्मान के लिए मर मिटना ही दिव्य जीवन है। बहुत सही पंक्ति है ये, और ये पंक्ति भी चंद्रगुप्त ने कही है। अन्य देश मनुष्यों की जन्मभूमि है, यह मनुष्यता की जन्मभूमि है। ठीक है, तो ये वाला कथन यहाँ पर इसका नहीं है, ये कार्नेलिया का कथन हो जाएगा। मैं क्रूर हूँ केवल वर्तमान के लिए, भविष्य के सुख व शांति के लिए। ठीक है, ये कथन किसका है? ये कथन भी इनका नहीं है, ये है आपका जो चाणक्य है। विजयों की सीमा है पर अभिलाषाओं की सीमा नहीं। पांचवा ऑप्शन भी यहाँ पर क्या हो जाएगा? तो पांचवा ऑप्शन भी यहाँ पर चंद्रगुप्त का ही कथन हो जाएगा। तो इस आधार पर आपके पास ऑप्शन नंबर एक, दो और पाँच जो हैं ये क्या हो जाएंगे? ये हो जाएगा आपका देखना जो चंद्रगुप्त रहे हैं, तो विकल्प नंबर बी इसका सही हो जाएगा। बाकी दो आपको भी याद रखने हैं, और अगर मैंने ठीक बताया है तो आप मुझे बता सकते हैं। अगर कुछ गलती से मुझसे गलत हो गया है तो आप मुझे जो है वो करेक्ट कीजिए, आप कमेंट सेक्शन में जाकर लिख सकते हैं। मिलान करने के लिए कहा गया देखना, एक तरफ पात्र हैं, दूसरी तरफ जो है उनके गीत हैं या फिर उनकी प्रमुख जो पंक्तियां हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको क्या है देखना कि जो आपका पात्र है चाणक्य, आगे कथन रखा गया है बज रही है बंशी आठों याम की। ठीक है, तो यहाँ पर आपको समझदारी आने पर यौवन चला जाता है, जब तक माला गूंथी गूंथी जाती है तब तक फूल कुमला जाते हैं। ये पंक्ति मोस्ट इंपॉर्टेंट पंक्ति है देखना, ये चाणक्य ने कही है। ठीक है, तो इसलिए आप इसको बिल्कुल याद रखिएगा। जबकि जो आपका ये कार्नेलिया है, देखिए कार्नेलिया की कौन सी पंक्ति है इसमें देखना, यदि प्रेम ही जीवन का सत्य है तो संसार ज्वालामुखी है। ये प्रश्न प्रीवियस ईयर पेपर में दोनों ही पूछे गए हैं और ये डायरेक्ट क्वेश्चन पहले पूछे गए थे कि ये किसके कथन है। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा इनको अलग करके पूछा गया है और ऐसे प्रश्न आपको जरूर पूछे जा सकते हैं। फिर उसके बाद सिंहरण है, देखिए सिंहरण क्या कहता है, अतीत सुखों के लिए सोच क्यों, अनागत भविष्य का भय क्यों। ये वाली पंक्ति सिंहरण की है। और मालिका मल्लिक मालविका क्या कहती है, बज रही है वंशी आठों याम की। तो इस आधार पर आपका जो क्वेश्चन नंबर ग्यारह है देखिए इसका हो जाएगा विकल्प नंबर आपका डी। आई थिंक ग्यारहवां ही क्वेश्चन है ये, यस। नेक्स्ट है, युद्ध देखना चाहते हो तो मेरा हृदय फाड़ कर देखो, यह कथन किसका है और किसके लिए रहा था ये वाला कथन। तो ये कथन जो है वो चंद्रगुप्त कहता है मालविका से। इसके आगे यही नाम ही आता है इसका देखना, युद्ध देखना चाहती हो तो मेरा हृदय फाड़ कर देखो मालविका। ठीक है, ऐसे लिखता है इसके बाद ये, यदि तुम युद्ध देखना चाहते हो तो मेरा हृदय फाड़ कर देखो मालविका। तो इस आधार पर यहाँ पर आपका ये कथन जो है वो समाप्त हो जाता है। तो ये चंद्रगुप्त जो है वो मालविका को कहते हैं। ऐसे क्वेश्चन भी आपको पूछे जा सकते हैं देखा। और आगे प्रश्न, ऐसे प्रश्न भी आते हैं देखना, आप कथन और कारण से कई बार पूछ लेते हैं इनको कि दो कथन दिए रहेंगे उन पर विचार करना है। चंद्रगुप्त प्रसाद के कल्याणी परिणय नाटक का परिवर्तित रूप है, ये आप सब लोग जानते हैं कि ये बिल्कुल सही बात है। ठीक है, तो पहला सही है। ठीक है, दूसरा क्या है, दूसरा इसमें समस्यात्मक नाटकों की प्रथम झलक देखने को मिलती है, तो ये बात गलत है। समस्यात्मक नाटकों की प्रथम झलक जो है वो किस में रहेगी, वो ध्रुव स्वामिनी में रहती है। ठीक है, ये बात आप यहाँ पर याद रखिएगा। तो विकल्प नंबर एक इसका सही हो जाएगा। चौदहवां क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त नाटक में आए प्रथम और अंतिम गीत क्रमशः किसके द्वारा गाए गए हैं। ये प्रश्न मैंने आपको पहले ही बताया था कि भाई पहला और आखिरी जो गीत गाया गया है देखना वो किसके द्वारा गाया गया है, ये सुवासिनी के द्वारा ही गाए गए हैं। तो ये वाला प्रश्न भी इंपॉर्टेंट हो सकता है। ऐसी चीज़ें अब आपको पूछी जा रही हैं देखना कि पात्र पहले कौन सा आया, फिर बाद में क्या हुआ, फिर क्रम कौन से आए, ऐसे करके भी आपको प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो इसलिए इन चीज़ों पर भी आप थोड़ा थोड़ा फोकस ज़रूर कीजिएगा। चलिए अगला प्रश्न पढ़ते हैं। प्रसाद के नाटकों में, नाटकों के संबंध में सही कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पर देखिए एक बार फिर से जो प्रसाद के नाटक हैं उसके संबंध में आए हुए सही कथन आपको देखने हैं, यानी कि जयशंकर प्रसाद का सामान्य परिचय और उसका जो साहित्यिक परिचय के बारे में आपको पूछा गया है। यहाँ पर प्रसाद के नाटकों में राष्ट्रीय एवं पाश्चात्य दोनों प्रकार की विचारधाराएं देखने को मिलती हैं। तो यहाँ पर आपका जो आंसर एक है, देखिए एक नहीं सॉरी, जो पहला विकल्प है यहाँ पर प्रश्न में कि इसके नाटकों में राष्ट्रीय और पाश्चात्य दोनों विचारधाराओं का प्रभाव, बिल्कुल सही बात है। इनके नाटक रंगमंचीय नाटकों की श्रेणी में नहीं रखे जाते हैं, तो ये बात वैसे सही है देखना कि रंगमंच की श्रेणी में इनके नाटकों को नहीं रखा गया है। प्रसाद के नाटक सुखांत व प्रसादांत ना होकर दुखांतक हैं, तो ये गलत हैं क्योंकि प्रसाद के नाटक जो हैं वो प्रसादांत ही हैं। प्रसादांत का मतलब होता है ना तो ज़्यादा सुखांत है और ना ही ज़्यादा वो दुखांत है, बल्कि सुख जो प्रसादांत है यानी कि शांत जिसको हम कह सकते हैं। ठीक है, इनके नाटकों का निर्देशन बी वी कारंत और शांता गांधी के द्वारा हुआ है। तो ये वाला प्रश्न तो इस बार भी आया था, तो ये बिल्कुल आपका सही हो जाएगा। ठीक है, अब इसके बाद ये कहते हैं कि इनके आखिरी नाटकों पर पारसी रंगमंच का प्रभाव पाया जाता है। आखिरी पर नहीं था, प्रारंभिक नाटकों पर था, बस ये थोड़ा सा अंतर इसमें था देखना, और ऐसे आप इस क्वेश्चन को आसानी से कर सकते थे। तो इनके प्रारंभिक नाटकों पर पारसी रंगमंच का प्रभाव रहा, न कि बाद के, है ना, बाद के नाटकों पर नहीं था, बल्कि जो शुरुआती नाटक थे उन पर रहा है। ये चीज़ें थी जयशंकर प्रसाद की जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए था। ठीक है, और भी चीज़ें हो सकती हैं देखना। जयशंकर प्रसाद के नाटक जो रहे हैं वो ऐतिहासिक रहे हैं, ये बात भी महत्वपूर्ण है। कौन सा इनका प्रसाद के जो नाट्य रचना का शिखर बिंदु कहा जाता है किसे, ये भी ज़रूरी प्रश्न है। चलिए आगे देखते हैं, प्रसादकालीन नाटकों का सही क्रम क्या है। तो अब आपको ये चीज़ भी यहाँ पर ध्यान में रख लेनी है कि जो प्रसाद के नाटक हैं उनका सही क्रम जो है वो, सॉरी प्रसाद के नहीं, प्रसाद युगीन जो नाटक रहे हैं उनका सही क्रम क्या रहा। ठीक है, तो सबसे पहले तो यहाँ पर देखिए कौन सा हो जाएगा, इसमें हो जाएगा आपके पास करबला, जो प्रेमचंद का नाटक रहा देखना, ये पहले रचा गया है। ठीक है, इसके बाद ध्रुव स्वामिनी, करबला 1927 से 28 के आसपास का। उसके बाद ध्रुव स्वामिनी ये 1933 में है। ठीक है, उसके बाद सिंदूर की होली 1934, उसके बाद रहेगा आपका अशोक और लास्ट में रहेगा प्रतिशोध। ठीक है, इस तरीके से आपको ये जो है सही क्रम याद रखना था। तो विकल्प नंबर बी इसमें क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही हो जाएगा। कहीं से भी आजकल प्रश्न पूछे जा रहे हैं देखना नेट के पेपर में कि एक आधा प्रश्न ऐसे पूछ लेता है कि आपको सारी ही चीज़ें पढ़नी पड़ेंगी उस एक प्रश्न के लिए। तो नाटक इसका मतलब ये नहीं है देखना कि आपको सिर्फ प्रसाद वगैरह के लगे हैं कुछ एक चुनिंदा, लेकिन इकाई दो में जहाँ पर आपका गद्य विधाएं हैं वहाँ पर आपको सारी ही चीज़ें थोड़ी थोड़ी पढ़नी पड़ती हैं। तो इसलिए जो प्रसाद युगीन है, प्रसादोत्तर युगीन जो प्रमुख प्रमुख रचनाकार या रचनाएँ रही हैं उनको थोड़ा सा ध्यान से देखना है। नेक्स्ट है ध्रुव स्वामिनी का कौन सा या से पात्र जो है स्कंदगुप्त नाटक में भी हैं। तो ये प्रश्न तो वैसे आसान सा क्वेश्चन होना चाहिए देखना कि स्कंदगुप्त नाटक में भी वो पात्र हैं जो इनके इसमें रहे हैं वो कौन से थे। तो इसमें आपको याद रख लेना है, इसमें एकमात्र जो आपका खिंगील है देखना ये इसमें हो जाएगा जो ध्रुव स्वामिनी में भी रहा, और ये हमने अभी पीछे क्वेश्चन देखा ही था, वहां से आपको याद रखना था। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं आगे क्या है। अगला प्रश्न है, विधान की स्याही का एक बिंदु गिरकर भाग्य लिपि पर कालीमा चढ़ा देता है। प्रस्तुत कथन ध्रुव स्वामिनी नाटक के किस पात्र का रहा है? ठीक है, तो अठारहवां जो क्वेश्चन है इसका सही आंसर हो जाएगा आपका चंद्रगुप्त, कि विधान की स्याही का एक बिंदु गिरकर भाग्य लिपि पर कालीमा चढ़ा देता है। ये कथन ध्रुव स्वामिनी नाटक के किस पात्र का था? तो ये था चंद्रगुप्त पात्र का। ठीक है, आगे देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। ध्रुव स्वामिनी के संबंध में विचार कीजिए। तो ध्रुव स्वामिनी जो नाटक रहा देखना उसका स, उसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण चीजें हैं जिन पर आपको फोकस करना है। तो यहाँ पर क्या लिखते हैं देखिए, यह प्रसाद की अंतिम नाट्य रचना है, ये बात बिल्कुल सही है यहाँ पर। इसके साथ साथ आगे क्या लिख रहे हैं कि इसमें प्रसाद ने तलाक व पुनर्विवाह विवाह की समस्या के साथ साथ गुप्तकालीन समाज का अंकन भी किया है, बिल्कुल सही बात है। अनमेल विवाह की समस्या के साथ स्त्री अस्मिता का प्रश्न भी नाटककार ने पाठकों और दर्शकों के समक्ष प्रस्तुत किया है। तो ये सारे ही क्या हैं, सही कथन हो जाएंगे। तो विकल्प नंबर चार जो है वो इसका सही आंसर हो जाएगा। इस बात को आप यहाँ पर याद रखिए। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। यौवन तेरी चंचल छाया ध्रुव स्वामिनी में आया यह गीत किसका है? तो यहाँ पर देखिए ये ये था कोमा का गीत। कोमा ने कितने गीत गाए हैं, मंदाकिनी के कितने गीत हैं, नर्तकियों और ध्रुव स्वामिनी ने कौन कौन से गीत गाए हैं, या गाए भी हैं या नहीं गाए हैं, ऐसे प्रश्न आपको पूछे जा सकते हैं देखना। और ध्रुव स्वामिनी में कितने अंक हैं ये चीज़ भी आपको थोड़ी सी याद रख लेनी है। किस किस ने गीत गाए हैं वो भी आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। ये नाटक भी इंपॉर्टेंट है। ध्रुव स्वामिनी के संबंध में असंगत कथनों पर विचार कीजिए। तो यहाँ पर देखिए पहला बोला है यह एक स्त्री प्रधान समस्यात्मक ऐतिहासिक नाट्यकृति रही। ठीक है, तो असंगत कथन बोला है देखना, असंगत कथनों पर, तो ये तो बिल्कुल सही है। इसमें तीन अंक और बारह दृश्य हैं। ठीक है, तो ये क्या है इसमें, ये असंगत है, इसमें बारह दृश्य नहीं है, अंक भले ही इसमें तीन है। अब आपको बताना है कि तब कितने दृश्य रहे हैं इसमें। इस नाटक के मध्य से माध्यम से प्रसाद ने योग्य शासक की ओर ध्यान देने का ध्यान दिलाने का प्रयास किया है। तो ये भी इसमें क्या है, बिल्कुल सही बात है। देखना जो आपका प्रश्न है कि इस नाटक के जरिए इन्होंने क्या किया है, योग्य शासक की ओर ध्यान देने का प्रयास किया है। प्रसाद के अन्य नाटकों की तरह इस नाटक में भी रंगमंचीय लक्षण न के बराबर ही देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर ये जो है वो गलत है, ठीक है, बाकी नाटकों की तरह नहीं है देखना, मंचीय दृष्टि से ये क्या है, बाकी नाटकों की अपेक्षा अच्छा है। ध्रुवस्वामिनी नाटक का रचना वर्ष जो है ये उन्नीस सौ तैंतीस है, तो ये तो आप सब लोग जानते हैं, ये बिल्कुल सही है। तो इस आधार पर इसका जो सही आंसर कौन सा हो जाएगा, इस आधार पर इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका विकल्प नंबर जो आपका दो और चार कहाँ पर है, बी में, ठीक है। चलिए, I hope कि आप लोग इस प्रश्नोत्तरी को एंजॉय कर रहे होंगे। अगर आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है कर लीजिए, और दोस्तों के बीच में भी अपने इस वीडियो को शेयर कर लीजिए ताकि और लोग भी इसको देख सकें। कौन सा कथन ध्रुवस्वामिनी नाटक का नहीं है? तो यहाँ पर देखिए एक और कथन से रिलेटेड प्रश्न ही रखा गया है। सौभाग्य और दुर्भाग्य मनुष्य की दुर्बलता के नाम है, ठीक है, तो ये तो ध्रुवस्वामिनी का ही है। प्रत्येक स्थान प्रत्येक स्थान और समय बोलने के योग्य नहीं होते, तो ये बिल्कुल शुरुआत में ही आ जाता है ये कथन देखना, जो ध्रुवस्वामिनी की एक जो सेविका होती है वो उसको ये बात कहती है। छल का बहिरंग सुंदर होता है, तो ये वाला भी ध्रुवस्वामिनी में आया है ये कथन। भाषा ठीक करने से पहले मैं मनुष्य को ठीक करना चाहता हूँ, ये चाणक्य का कथन है देखना। ये मैंने आधा आपको बता दिया, अब आपको बताना है कि ये किस नाटक का कथन है। तो अब आपको चाणक्य पात्र पता हो गया, ध्रुवस्वामिनी का तो है नहीं, अब आपके पास ऑप्शन है तो आप इसे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। प्रसाद के नाटकों के साथ उनके मूल आधार और विषयों का सही मिलान नहीं है, तो मूल विषय क्या रहा है वो देखना है। अजातशत्रु देवी चंद्रगुप्त के आधार पर, तो यही कथन इसमें क्या हो जाएगा देखना, जो आपका गलत हो जाएगा, ठीक है, सही मिलान ये नहीं है। देवी चंद्रगुप्त के आधार पर जो रहा वो ध्रुव स्वामिनी है देखना, ये बात ध्यान रख लेनी है आपको, है ना। बाकी यहाँ पर बिल्कुल ठीक है। प्रायश्चित जो है जयचंद की मूर्खतापूर्ण कुचक्र के आधार पर है। जनमेजय का नागयज्ञ महाभारत कथा पर आधारित है, जो परीक्षित रहा देखना, उसका जो पुत्र रहा जिसने जन्म जो नागयज्ञ किया था। आर्यों और अनार्यों के युद्ध का पहला वर्णन इसी में ही मिलता है, ये बात भी आप ध्यान में रखिएगा। विशाख राजतरंगिणी के आरंभिक जो अंश के आधार पर रचा गया है, ये भी सही बात बात है। तो विकल्प नंबर ए इसका क्या था, सही नहीं था। ऐसी चीज़ें तो गलत आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है। जयशंकर प्रसाद के संबंध में एक बार फिर से बोला गया है कि विचार कीजिए, जयशंकर प्रसाद कहानी, नाटक और एकांकी लेखक ही हैं, तो ये बात गलत है, इसने ही लगा दिया यहाँ पर देखिए, नहीं, क्योंकि जयशंकर प्रसाद ने काव्य भी रचा है देखना, तो इसलिए यहाँ पर जो इनका सही ऑप्शन ए है, मतलब एक ऑप्शन जो है वो सही नहीं रहेगा देखना। ठीक है, तो आगे क्या कहते हैं, जयशंकर प्रसाद ने संख्या की दृष्टि से लक्ष्मी नारायण लाल व भारतेंदु से अधिक नाटकों की रचना की है, तो ये वाला कथन भी गलत हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर आपका जो कथन कौन सा आ गया, दूसरा वाला कथन भी गलत हो गया। एक प्रसाद एक प्रसिद्ध ऐतिहासिक व व्यंग्यकार नाटककार हैं, तो व्यंग्यात्मकता तो इसमें नहीं रही, तो इसका मतलब आपका विकल्प नंबर चार ही ठीक होना चाहिए, क्या पता ठीक है या गलत है। प्रसाद के कामना नाटक से हिंदी के में प्रतीकात्मक नाटक परंपरा का विकास हुआ माना जाता है, तो ये बात इंपॉर्टेंट है और ये बिल्कुल सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। ठीक है, पच्चीसवां क्वेश्चन देखते हैं, जयशंकर प्रसाद के नाटकों पर किन दो बांग्ला और अंग्रेजी नाटककारों का प्रभाव रहा है। ठीक है, तो ये वाला प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है देखना, ऐसे प्रश्न आपको पूछे जा सकते हैं, इसलिए इन्हें आप एक बार जरूर देखिएगा। तो जयशंकर प्रसाद के ऊपर जो नाटकों का प्रभाव रहा है देखिए, ये रहा द्विजेंद्र लाल राय और विलियम शेक्सपियर के नाटकों का प्रभाव। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न हो सकता है, और जितने भी नाटककार यहाँ पर रखे हैं देखना नीचे, ये सारे के सारे क्या हैं आपके अंग्रेजी और जो बांग्ला के रहे हैं। ठीक है, इस तरफ अंग्रेजी के हैं देखिए, और सॉरी बांग्ला के हैं और इस तरफ अंग्रेजी के रहेंगे, तो इसका आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर दो। आगे देखते हैं प्रश्न नंबर 26, प्रसाद के नाटकों के संबंध में असंगत कथनों पर विचार कीजिए। चंद्रगुप्त प्रसाद की नाट्य रचना का शिखर बिंदु है, तो बिल्कुल सही बात है ये। जो आपका प्रश्न संख्या 26 से देखिए, यहाँ पर बोला गया है कि असंगत कथन आपको बताना है, तो प्रसाद का नाट्य शिखर बिंदु किसको कहा जाता है, चंद्रगुप्त को ही कहा जाता है। प्रसाद द्वारा रचित कामना को रमेश चंद्र शाह ने कामायनी का पूर्व राग कहा है, तो ये बात भी बिल्कुल सही बात है इनके बारे में देखना। भाषिक दृष्टि से स्कंदगुप्त नाटक अन्य नाटकों के विपरीत बोलचाल की भाषा के करीब है। ठीक है, तो ये वाला ऑप्शन जो है वो इसमें बिल्कुल गलत है। भाषिक दृष्टि से स्कंदगुप्त नाटक जो है वो नहीं है, बल्कि जो ध्रुवस्वामिनी नाटक है देखना वो अन्य नाटकों के विपरीत और बोलचाल की भाषा के करीब है, तभी उसका मंचन जो है वो अच्छे से हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आता है, नेक्स्ट जो ऑप्शन है देखिए चौथा, करुणालय में पितृभक्त शुनः शेप एवं राजकुमार जो रोहित है उसकी पौराणिक कथा का चित्रण मिलता है, तो ये बात बिल्कुल सही है। तो आपको प्रसाद के नाटकों के बारे में जो जो चीज़ें हैं देखना उन सबको थोड़ा थोड़ा देखना है, जितना बारीकी से आप देखेंगे उतना अच्छा आपको एग्जाम में रहेगा। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतेंदु ने हिंदी के किस प्रथम नाटक में लक्ष्मण की भूमिका अदा की थी?
हिंदी के प्रथम मंचित नाटक में, या फिर हिंदी के प्रथम अनुदित नाटक में, या हिंदी के प्रथम दुखांत नाटक में, या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर देखिए भारतेंदु ने हिंदी के प्रथम जो मंचित नाटक रहा इसमें इसने क्या किया था, लक्ष्मण की भूमिका की थी। मंचित का मतलब है प्रथम अभिनीत नाटक। अब इसमें आपको बताना है कि जो प्रथम अभिनीत नाटक था वो कौन सा था। ये प्रश्न भी वैसे बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है देखना ये, और आपको पता होना चाहिए कि अभिनीत नाटक जो था वो था आपका जानकी मंगल। जबकि प्रथम जो अनुदित नाटक रहा जो खड़ी बोली हिंदी में था वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। और प्रथम दुखांत नाटक, ये भी बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इसे भी आप जो है कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। अगर मैं सारी चीज़ें बता दूंगा तो आप क्या करेंगे, तो इसलिए आपको भी थोड़ा सा होमवर्क अपना करना है। हिंदी नाटक और रंगमंच से जुड़ी संस्थाओं को उनके स्थापना वर्ष के प्रारंभिक से बाद के क्रम में रखें। ये भी अच्छा प्रश्न है देखना, जो नाटक और रंगमंच से जुड़ी सभाएं और संस्थाएं रही हैं इनको आपको एक बार ज़रूर देखना है। तो इसमें देखिए सबसे पहले क्या आया, सबसे पहले जो है आपका नेशनल थिएटर ही बना, ठीक है। उसके बाद आपको ध्यान रख लेना है कि उसके बाद आई आपकी कौन सा, जो पृथ्वी थिएटर था, ठीक है। पृथ्वी थिएटर के बाद केंद्रीय संगीत नाटक अकादमी हो जाएगी। इसके बाद जो आपका राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय यानी कि एनएसडी और लास्ट में आपका इप्टा यानी कि जननाट्य संघ हो जाएगा। तो इस आधार पर विकल्प नंबर ए जो है वो इसमें सही हो जाएगा। अब आपको बताना है कि नेशनल थिएटर कब बना और केंद्रीय संगीत नाटक अकादमी और जो आपका पृथ्वी थिएटर है और राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय और इप्टा, इनकी स्थापना कब कब हुई, ये प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट हो सकता है। और ये सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी बुक में, अगर आपके पास दृष्टि की बुक भी है तो वहाँ पर भी ये चीज़ें दी रहेंगी। और अगर आप लोगों में से किसी ने Live क्लास हमारे साथ लगाई है तो वहाँ पर भी हमने ये अच्छे तरीके से बताया हुआ है। तो आप एक बार इसको मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बताइए कि कब कब इनका स्थापना वर्ष रहा है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, सही मिलान इनमें से कौन सा नहीं है। तो यहाँ पर देखिए क्या बोला गया है कि सही मिलान इनमें से कौन सा नहीं है। जशीन ये कश्मीर का जो नाट्य रहा है देखना। अंकिया उत्तर प्रदेश का नहीं है। अंकिया जो है वो आपका कहाँ पर रहेगा, असम का रहेगा, ठीक है। और विदेशिया पूर्वांचल बिल्कुल ठीक है। नाच जो है वो छत्तीसगढ़ का रहेगा। नौटंकी कहाँ से है ये भी आपको बताना है। और करियाला कहाँ का लोकनाट्य है इसे भी आप जो है कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, करियाला और नौटंकी। और एक इसमें ऐड कर दीजिए और वो है आपका जात्रा, ठीक है। जात्रा लोकनाट्य जो है वो कहाँ कहाँ के रहे हैं। यहाँ पर विदेशिया पहले पूछा गया है देखना, ये भी आपको याद रख लेना है। स्वांग भी अगर आपको पता है तो स्वांग के बारे में भी आप कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, ये प्रीवियस ईयर पेपर में पूछा गया था। निम्नलिखित में से कौन से प्रसिद्ध हिंदी लेखक इप्टा यानी कि इंडियन पीपुल्स थिएटर एसोसिएशन से जुड़े रहे हैं, जो हिंदी के लेखक भी थे लेकिन ये लेखक जो है इंडियन पीपल्स थिएटर एसोसिएशन यानी कि इप्टा के साथ भी जुड़े रहे, तो इसमें आपको बताना है। तो इसमें थे आपके पास देखिए रांगेय राघव, रामविलास शर्मा और जो यहाँ पर आपके पास रहेगा ऑप्शन नंबर सी, और यानी कि उपेंद्र नाथ अश्क। क्योंकि जयशंकर प्रसाद और भारतेंदु हरिश्चंद्र ये तो होने ही नहीं थे। क्यों नहीं होने थे? क्योंकि इप्टा जो बना ही इसके बाद था, ठीक है। तो ये बात आपको ध्यान में रख लेनी है यहाँ पर देखना कि जयशंकर प्रसाद और भारतेंदु जब तक मतलब जब मतलब इनका देहांत हो चुका था उसके बाद ही ये बनी लगभग 1950 या छप्पन के बाद, ठीक है, 50 के बाद। तो जयशंकर प्रसाद तो सैंतीस में निकल गए और भारतेंदु हरिश्चंद्र तो अठारह सौ पचासी में ही। तो इप्टा जो है वो आपका 1950 के बाद की है, ठीक है। तो इसलिए आप जो है इसको याद रख सकते थे और बहुत आसानी से आप इसको कर सकते थे और कई प्रश्न आपके ऐसे ही रहते हैं, ठीक है। तो ये थे आज के हमारे थर्टी क्वेश्चंस। आई होप कि आप सब लोगों ने इन तीस प्रश्नों से कुछ कुछ चीज़ें ज़रूर सीखी होंगी और बहुत सारी चीज़ें मैंने आपके लिए रखी हैं कि आप भी उनका आंसर जो है वो करने की कोशिश करें और थोड़ा सा काम आप उन पर कीजिए तो आपको बहुत ही आसानी से जो है वो जयशंकर प्रसाद और आपके पाठ्यक्रम में शामिल जो तीन नाटक लगे हैं इनसे चीज़ें समझ में आ जाएंगे। और इसके अलावा और भी बहुत सारे प्रश्न जो हैं वो इस नाटक के बारे में या इन तीनों नाटकों के संदर्भ में बन सकते हैं एंड उनको भी आप देखिए ताकि आपकी तैयारियां और ज़्यादा बेहतर तरीके से हो सके। तो अगर आपको हमारा ये प्रयास अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को अभी तक अगर अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए हम इस तरीके का बेहतर कंटेंट जो है वो लाते रहेंगे। नहीं तो हम मिलेंगे फिर आपको यूं ही स्क्रॉल करते हुए तुक्के से। तो आज के लिए इतना ही, जल्द मुलाकात होगी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।